आज हम नालिल की चटनी बनाएंगे इसे हम डोसा वड़ा उत्पम इन सब चीजों के साथ बड़े शौंक से खाते हैं तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं नालिल की चटनी पहले जो मैंने इंग्रीडियंट्स लिए इसके लिए वो में बता देती हूं फिर हम आगी का प्र चाल कैसल में रहा उसर करेंगें इसके लिए मैंने जू हम आधा नार्य लियर अ संगा अरणारी जिसमें पानी का मेरा मुशा खी पांटे सब्सें और के पाई कर सकते कर चाहिएम इन्याना दाल मैंने आधा बर्दड यूसां कर कर रहे हूं और बिखोगी रख दिया था दो हरी मेश लिया उसको मोटा मोटा चॉप कर लिया वन टी स्पोन मैंने जो है नमक लिया नमक आप अपने टेस्के अकॉर्डिंग एड़स कर सकते हैं और हाफ कप मैंने दही लिया दही हमारी फ्रेश दही होनी चीजिए इसके लिया और यह मैंने अलिव लिया आप कोई भी ओयल इसमें यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले हमें जो स्टेप करना वो यह है कि हमें चना दाल को फ्राइ करना है तो चलिए पहले चना दाल को हम फ्राइ करते हैं मैं यह कडाई लिया अब मैं इसके नीचे गैस को ओन करूंगी अब हम इसके अं दाल को हम लगबद एक दो मिनट तक अच्छे से गुन लेंगे आप देख सकते हैं दाल हमारी ज़र फ्राइ होगी है अब मैं गैस को आप कर दूगे अब हम इसे थोड़ा थंडा होने देंगे पांच मिनट तर फिर हम नेक्स्ट्ट पर रहें 5 मिनिट हो चुकी है दाल हमारी ठंडी हो चुकी है अब मैं मिक्सी का जार लूँगी और जार के अंदर यह सब चिज़े बालकर मुझे फाराइन पेस्ट बनाना है अब इसमने जार में नारियल डाल है अब हम इसमें यह हरी मिर्च अमक यह हम दही डालेंगे इसके अंदर और अब मैं इसके अंदर यह डाल भी डाल दूंगी फ्रेंट्स हमें इसके अंदर जो है धीरे-धीरे करके पानी एड़ करते हुए हमें इसका एक स्मूध बहुत स्मूध पेस्ट बनाना है, जितनी स्मूध होगी है उतना ही हमें खाने में अच्छी भी लगेगा, इक आफू टेस्टी बनती है यह, अब हम इसके थोड़ा-धो कितना स्मूध पीस है, जितना आप इसे स्मूध पीस हैंगे उतना ही ये खाने में काफी टेस्टी लगेगी, तो चलिए अब इसको हम तड़का लगाएंगे, चेकनी को मैंने इस बोल में निखा लिये, अब हम इसे तड़का लगाएंगे, इसके लिए मैंने एक पैन लिये, और में गैस को ओन करूँगी पैन के अंदर में ओयल डालूँगी लगबड एक से तेट चमच ओयल को हम गरम होने देंगे फ्लेम को जो है मैं कम करदूँगी और अपने ये सब चीज़े इसके अंदर आड़ करदूँगी हलका सब फ्लेम को तेज करेंगी अब मैं फ्लेम को ओप करदूँगी आप देख सकते हैं तड़का हमारा बनका रेडी हो गया अब मैं इसे चटनी के ऊपर डाल दूँगे अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आप देख सकते हैं चटनी हमारी रेडी है सब करने के लिए मैं उमीद करती हूँ मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें तेंक यू